इंडियन ओईल की तरफ से डिजिटल पेमेंट की एक नई शुब्धा परदान की गई है सारे इंडियन उभवक्ता अपने स्मार्ट फोन पर इंडियन एप गुगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं उसके परचास साइन अप करके उसमें जरूरी डिटेल जैसे की उभवक्ता आईडी रिजिस्टर इमेल आईडी और कोई भी आईडी प्रूफ की जानकारी उसमें भर दे उभवक्ता अपना एलपीजी आईडी अपने वितरक्त से पता कर सकते हैं साइन अप करने के परचात लॉग इन और पासवर्ड रिजिस्टर इमेल पर जाएगा उभवक्ता उस लॉग इन आईडी और पासवर्ड का इस्तिमाल करके इंडीन एप से साइन इन करें अब एलपीजी रिफिल बहुत ही असाने से सिर्फ एलपीजी रिफिल पर उंगली दबा कर बुक किया जा सकता है जैसे ही रिफिल बुक हो जाएगा तुरंट उसका मैसेज सेमेस के माधिन से आपके पंजिक्रित मॉबाइल नमबर पर आ जाएगा उस सेमेस में एक ओनलाइन पेमिन्ट का लिंक भी आएगा जो कि एक घंटे के लिए वैलिट रहेगा इस लिंक पर क्लिक करने के पाश्चास सिस्टम पेमेंट करने की विधी जैसे कि ओनलाइन पेमेंट नेट बेंकिंग द्वारा डेविट कार्ड या क्रेडिट कार्ड द्वारा पुछेगा आप कोई भी माध्यम सेलेक्ट करके ओनलाइन पेमेंट कर सकते हैं आनलाइन पेमिंट करते ही आपको पेमिंट की रसीद और एलपीजी सिलेंडर की बुकिंग नंबर SMS के माधिम से आ जाएगा इस सिस्टम से उभुकताओं को सबसे बड़ा फाइदा ये होगा कि बुकिंग और पेमिंट डिजिटल मोड में बहुत ही असान प्रक्रिया द्वारा होगी और पांच का डिसकाउंट उभुकताओं को मिलेगा इस सिस्टम का दूसरा ये फाइदा है कि गैस की ओवर चार्जिंग या खुले पैसे देने का जंदर समापत हो जाएगा और एल पेजिस लेंडर विरता पर उभुकताओं को मिलेगी सारे ही होम डेलिवरी उभुकताओं से अनरोध है कि वो इंडियन मोबाइल एप द्वारा है रिफिट बुक करें और डिजिटल पेइमेंट की सुविधा का अधिक से अधिक लाव उठाए ये जानकारी इंडियन ओयल कस्टमर स्पोर्ट सेल प्रबंधक रभी कुमार दिमान ने दी इंडियन ओयल ने एक नए इनिशिटिव लिया है कि डिजिटल पेइमेंट जो है एल पीजी रिफिल्स या नए कनेक्शन्स पर कैसे करेंगा तो उसके बारे मैं मैं आज थोड़ा सा बताना चाहूंगा अपने भोगताओं को तो जैसे हमिरपुर मैं सबसे पहले जो नगल पर चाहते लिया है वहाँ पे हमारी होम डिलिवरी चल रही है तो मैं लोगों को यह बाना चाहूंगा कि वो अपने समार्ट फोन के उपर इंडेन मॉवाईल अप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पे जाके जैसे वो उसको डाउनलोड करेंगे उसमें वो साइन अप करके अपनी डिटेल भरेंगे उसमें उनको दो चीज़ें चाहिए होंगी एक कंजूमर आईडी जो अपने डिस्टिब्यूटर से वो पता कर सकते हैं और एक रिजिस्टर मेल जो वो अपने आप बनाएंगे सबसे पहले उसका जो पासवर्ड है बोनके इमेल पे जाएगा उसके बाद इसका सबसे बड़ा फाइदा ये है कि आपको कोई भी फोन नहीं करना है आप उस मॉवाईल एप से सिर्फ एक उंगली लगाके अपना जो है अलपीजी रिफिल बुक कर सकते है जैसे आप अपना अलपीजी रिफिल बुक करेंगे तो उसमें आपको SMS आएगा साथ में ATM की तरह बिलकोई कि आपका मॉवाईल बुक हो गया है और इस लिंक पे आप आप आउनलाइन पेमेंट कर सकते हैं वो लिंक एक घंटे के लिए वैलिड रहेगा जैसे ही आप उस लिंक के उपर जाएंगे उस लिंक के उपर क्लिक करके सिस्टम आप से अपने आप पूछेगा कि आप पेमेंट जो है किस माध्यम से करना चाहते हैं नेट बेंकिंग से क्रेडिट कार्ड से डेविट कार्ड से या जो भी भीम एप है तो आप बहां पर अपना जैसे हर किसी के पास एटियम कार्ड है तो आप उस डेविट कार्ड को सेलेक्ट करके आप उसकी पेमेंट कर सकते हैं इसकी भोगताओं को दो सबसे बड़े फाइदे ही है कि गैस का रेट क्या चल रहा है या कोई ओवर चार्जिंग नहीं है उससे वो बच सकते हैं तीसरा सबसे बड़ी इसकी अडवांटेज यह है कि आपको कोई भी छुटा पैसा नहीं देना या जैसे हमारे पास कोई एक्सचेंज की प्रॉल्म है और गैस जनसी पे इमीजेट आपकी दो इन्फरमेशन ट्रांसफर हो जाएंगी कि आपकी गैस भुकिं नंबर क्या है और आपकी जो आपने आउनलाइन पैमेंट की है आपने इसका जो है आपकी रिसीट क्या है तो मेरी सबसे यह नोध रहेगा कि इसका धिक से धिक आप इस्तेमाल करें और मैं यह भी बताना चाहूंगा कि जो भुकता इसका इस्तेमाल करेंगे उनको पांच रुपे इमीजेट जो है रिफिल के ओपर डिसकाउंट मिलेगा